500 लोग जिलूस लेके आया, जिलूस लेके आया, एक बैग घर में ढूग गया, हमको मारने लगा, मारके सब चाहु धान सब गर में से लुट ले गया अटकका और नहरा बाजी खुब करने लगा, और एक बैग आकर महजीत पर और हमला कर दिया पुरा रोड़ा से घर को भर दिया हमारे, तो मत जगरा कीजिए लगा, तो हमको कहता है से तुम अंदर जाएगा कि तुम्हारा इज़त भी लुट लेंगे हो बिहार के मश्रकी चमपारजीरे के ढाका थाना च्छेतरे के जमुआ गाउं में, दस नॉमबर की देशाम नमाज पढ़ रहे लोगों पर, एंडिये की जीत की जश्ट मना रहे, अक्सरियती तबका की तरफ से पत्राओ की जाने के बाद, तो अकलियती तबका में अभी भी दर्शत वखौफ का माहौल है, इंतजामिया की तरफ से खुसरवाड के खिलाफ किसी तरह की ठोस करवाई नहीं की गई है, इस बाबस समाधाता ने गाउं पहुचा जहां पुलिस क्रेम कर रही है, मश्रिद के शेहन अंदर और छट पर इट पत्थर पड़े हुए हैं, गंदी गंदी गालियां दी गई, पुलिस ने इस मामले में वारदात की रात में दो लोगों को गिरफतार कर जेल भेच चुकी है, लेकिन अब तक नामज़ा तीन दर्जन से ज़्यादा लोगों में से किसी की गिरफतारी अमल में नहीं आई है, जिससे अकलितों में का कर फून कार दिये इस वारदात की चश्मिदीद और जख्मी मुहमद एक रामुद्दीन बताते हैं मगरिब की निमाज पढ़कर निकल रहे थे कि करीब जुलूस में 200 लोग जिते हुई उमिद्वार के हक में जैश्री राम की नारे लगा रहे थे कि अचानक पत्थराफ शुरूर कर दिया गया एक चिचा गिर गए लोगों ने मस्जिद में दाखिल होकर पंके तक निकाल लिए वहीं मुहमद निजामुदीन बताते हैं कि मगरिब की निमाज के वक जुलूस आया तो एक खातून ने जुलूस में पत्थर चलाया उसके बाद सभी लोगों ने पत्थर बरसा लोग पांच आदमी मगरिब का टाइम था हम लोगों नमाज पढ़ चुके हुए थे वह लोग चार से पांच सो के करीब लोग हुजूम लेके आया यहां और फटक का और नहरा बाजी खुब करने लगा और एक पांच आदमी हम लोग इधर उदर चुपे और लोग महजीत पर चड़के जय सरी राम का नारा भी लगाया आये भी का अज महजीत को तोड़के यहां मंदिर बनाएंगे यहां से लेकर उहां तक हमारा हुकूमत है हमारा कोई कुछ कर नहीं सकता मन मानी जो चाहेंगे जो क करें यह मुब कहां से थे भीर थी कहां के थी भीर यह गाउं के तरफ से हुजूम आया चार से 400 के करीब 500 के करीब इसी के तकरीबन आगे-ागे जो ओई-फिन्दु समाज के लोग थे जो देवींदर तेवारी है जीगन तेवारी है हमारे महले के भींदा साथ धुकरू आगे आगे थे ओही लोग जुलूस को बढ़ा रहते हैं, ओही लोग उसका के और दंग पसाद करा है। इस समानों को गोर से देख रही आसमीन काती हैं, कि हमने लोगों से कहा कि आप लोग इस तरह मत जगड़िये। इतना कहने के बाद जुलूस में शामिल लोगों ने गलत हरकत करने की धंकी दी, काट देंगे। इतना सुनते ही मैंने दरवाजे बंद करने लगे, कि लोगों ने 50,000 रुपिये दुकान के समान लूट ले गए और गारी को तूट दिया गया। इतना ही नहीं हम घर वालों को बाहर से बंद करके चले गए। कुछ देर के बाद दूसरे लोग आये तो बाहर से खोला गया। अब मेरे पास आमदनी का कोई जड़िया नहीं है। का हुआ कैसे हुआ हम लोग को खड़ी थे ना तो सारा कुछ ओपनी का जगरा जूरी होने लागा। तो हम उसको बोले से भाईया मत इतना जगरा कीजिये। तो हमको काता है से तुम अंदर जाएगा कि तुम्हारा इजट भी लुट लेंगे हूं। इजट भी लुट लेंगे, मारेंगे, काट देंगे तुमको। तो हम लोको इतना जगरा काड़ हुआ तो हम अंदर के माड़ी बनखिया तले हमारा पच्छाजार रुपईया दोकान, भर सब को लुट लिया। उसके बाद में वे बाएक को फोर दिया। फोरने के बाद में हम लोको भर से निकाल के बाहर कर दिया। एक और खातून काती है कि जीगन तिवारी, दिविन्द और तेल बेली ने घर पर हमला करके पत्त्र बरसा है। नजमा खातून इसके घर पर लोगों ने हमला करके रासन लुट लिये। दिवार को तोर दिया। वो रोती होई कहती है। 500 लोग अचानक घर में दाखिल हो गया। मारा पिटा और घर में रखे रासन को लुट लिया। करके हम लोग खड़े हो घरे। 500 लोग जिलूस लेके आया। जिलूस लेके आया। एक भए घर में धुबिया। हमको मारने लागा मारके सब चार धान सब को घर में से लुट ले गया। हम भी रोकाना तब जाके मस्जित में धुबिया। दूके सब को तोर फार सब दिया। अगाली बखने लागा। पुड़े वर्दात के हुए कई घंटे गुजट चुके हैं। लेकिन मकामी इंतजामिया ने अब तक किसी भी नामजद लोगों को गिरफतार नहीं किया है। जिसे अकलती तबकों में इंतजामिया के तहीं नाराजगी और गुसे के लहर है। अकरम जफीर बीड रिपोर्ट प्लेट टाइम्स मुतिहारी।